Hello students, welcome back to Tayari online. मैं हूं सुधा। आज के वीडियो में हम कवि Girijakumar mathur की कविता छाया मत छूना पढ़ेंगे और साथ ही जानेंगे इसका भावार्थ। बच्चों, हमारा शीर्षक है छाया मत छूना। यहाँ छाया शब्द का अर्थ क्या होगा? तो देखिए, यहाँ पर हमारे कवि ने छाया यानी परछाई यानी बीता हुआ कल, जिसे आप भूतकाल भी कह सकते हैं या विगत भी कह सकते हैं, यानी हमारे बीते हुए जीवन में जो भी घटनाएं घटित हुई हैं, चाहे वह घटनाएं सुखद हों या दुखद हों, उन्हें हमें कभी भी क्या नहीं करना चाहिए, याद नहीं करना चाहिए। हमें हमेशा अपने वर्तमान में जीना चाहिए और भविष्य के बारे में सोचना चाहिए, ना कि बीते हुए कल के सुखों को याद करना चाहिए और अपने वर्तमान को खराब करना चाहिए। तो कभी इसलिए कहते हैं कि छाया मत छूना, मन होगा दुख दूना। अगर तुम बीते हुए कल को याद करोगे तो इससे क्या होगा, तुम्हारे मन के जो दुख हैं वह दूना होंगे, यानी दोगुना हो जाएगा। तो कवि इस कविता के माध्यम से यही कहना चाहते हैं कि जीवन में सुख और दुख दोनों की उपस्थिति है। विगत के सुखों को याद कर वर्तमान के दुख को और गहरा करना तर्कसंगत नहीं है, यानी कोई लॉजिक नहीं है कि आप बीते हुए पल को याद करके अपने अभी यानी कि आज को खराब कर रहे हो। कवि के शब्दों में इससे दुख क्या हो जाता है, दूना होता है, यानी आपका जो दुख है वह और बढ़ जाएगा। विगत की सुखद काल्पनिकता से चिपके रहकर वर्तमान से पलायन की अपेक्षा कठिन यथार्थ, यथार्थ यानी वास्तविकता, कठिन यथार्थ से रूबरू होना ही जीवन की प्राथमिकता होनी चाहिए। और यह कविता हमें अतीत की यानी विगत की स्मृतियों को भूलकर वर्तमान का सामना कर भविष्य का वरण करने का संदेश देती है। वह यह बताती है कि जीवन के सत्य को छोड़कर, यानी जीवन का जो यथार्थ है उसको छोड़कर उसकी छायाओं में यानी विगत की छायाओं में भ्रमित रहना जीवन की कठोर वास्तविकता से दूर रहना है। कविता में रोमानी भावाबोध की अभिव्यक्ति देखी जा सकती है। तो चलिए हम कविता को पढ़ते हैं और उसके भावों को समझते हैं। तो यहाँ देखिए, कविता कुछ इस प्रकार से है। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। यहाँ देखिए कवि क्या कह रहे हैं कि छाया मत छूना यानी अपने विगत यानी बीते दिनों को मत याद करना, इससे तुम्हारा दुख क्या हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जीवन में है सुरंग सुधियाँ सुहावनी, छवियों की चित्रगंध फैली मन भावनी।
कवि कहते हैं जीवन में है सुरंग सुधियां सुहावनी। सुरंग, सुरंग शब्द का अर्थ होता है बच्चों रंग बिरंगी, और सुधियां शब्द का अर्थ होता है यादें, और सुहावनी यानी मन को भाने वाला। तो कहते हैं जीवन में है सुरंग सुधियां सुहावनी, यानी जीवन में बहुत ही रंग बिरंगे यादें हैं जो लुभावनी है, जो मन को भाने वाली है। छवियों की चित्रगंध फैली मन भावनी, और यह सब छवि जो है, यह सब चित्र जो है, जो हमारे मन के अंदर है बीते हुए कल का, वह कैसा है? मन भावनी यानी मन को भाने वाला, मन को लुभाने वाला है। तन सुगंध शेष रही बीत गई यामिनी, कुंतल के फूलों की याद बनी चांदनी। क्या कहते हैं कवि? तन सुगंध शेष रही यानी वह सभी पल तो बीत गए, केवल तन का सुगंध ही क्या रह गया, शेष रह गया। तन का सुगंध कहने का अर्थ है बच्चों उन बीते हुए पलों की कुछ यादें ही उनके पास रह गई है, बाकी तारों भरी चांदनी रात जो है वह बीत गई। यामिनी शब्द का अर्थ होता है तारों भरी चांदनी रात, यानी खुशियों से भरा हुआ वो पल तो बीत गया, केवल उसकी यादें कवि के मन में शेष रह गई। उसके बाद कहते हैं कुंतल के फूलों की याद बनी चांदनी। कुंतल, कुंतल शब्द का अर्थ होता है बच्चों लंबे केस। अब यहाँ देखिए कवि जो हैं वह अपनी प्रेयसी को याद करते हैं और कहते हैं कुंतल के फूलों की याद बनी चांदनी। उनके प्रेयसी के लंबे बालों में जो फूल लगी हुई थी उसकी खुशबू, उसकी यादें ही, यानी उस सुखद क्षण की कुछ यादें ही अब उनके पास शेष रह गई है। भूली सी एक छुअन बनता हर जीवन क्षण। कवि कहते हैं कि जीवन का एक एक पल बीती हुई बातों की यादों का स्पर्श करता हुआ गुजर रहा है। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। इसीलिए कवि कहते हैं कि छाया मत छूना यानी पुरानी बातों को मत याद करना, बीते हुए कल को मत याद करना। इससे क्या होगा, मन का जो दुख है वह और बढ़ेगा। नीचे भावार्थ भी दिया गया है, इसे भी एक बार देख लेते हैं। यहाँ देखिए, सबसे पहले तो कविता में प्रसंग लिखना आवश्यक होता है, तो प्रसंग आप अवश्य लिखें। प्रसंग में हम लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश Girijakumar mathur द्वारा रचित कविता छाया मत छूना से लिया गया है।
यहाँ कवि ने बताया है कि बीते सुख को याद करके वर्तमान को और गहरा करना तर्क संगत नहीं है। भावार्थ देखिए, हे मेरे मन, तू छाया मत छूना, अतीत के सुख को याद कर दुविधा में मत पड़ना, अन्यथा दुखद परिस्थितियों में दुख और अधिक बढ़ जाएगा। जीवन में रंग बिरंगी और सुहावनी यादें भरी हुई हैं। सुंदरता की, सुखों की चित्रमयी गंध युक्त स्मृतियां मन को भाने वाली प्रतीत हो रही हैं। तारों भरी चांदनी रात बीत गई, अब केवल उससे प्रभावित शरीर बाकी रह गया। सुख के दिन बीत जाने के बाद अब उसकी स्मृति मात्र रह गई है। चांदनी प्रेयसी के लंबे बालों में लगे सफ़ेद सुगंधित फूलों की याद दिलाती है। जीवन का एक एक पल बीती हुई बातों की याद का स्पर्श करता हुआ गुजर रहा है। कवि मन को समझाता है कि हे मेरे मन, तुम बीती हुई बातों की याद कर दुविधा में मत पड़ो, इससे तुम्हारा दुख और बढ़ जाएगा। चलिए अब पद्यांश की दूसरी पंक्ति देखते हैं। यश है या न वैभव है, मान है न सरमाया, जितना ही दौड़ा तू उतना ही भरमाया। प्रभुता का शरण बिंब केवल मृग तृष्णा है, हर चंद्रिका में छिपी एक रात कृष्णा है। जो है यथार्थ कठिन उसका तू कर पूजन, Chhaya Mat छूना मन होगा दुख दूना। अब देखिए कवि कहते हैं यश है या ना वैभव। यश यानी प्रसिद्धि, यश शब्द का अर्थ होता है बच्चों प्रसिद्धि, वैभव यानी संपत्ति, सरमाया, सरमाया शब्द का अर्थ भी पूंजी होता है। यहाँ कवि कहते हैं यश है या न वैभव, यानी न तो यश है न ही वैभव है, न प्रसिद्धि है न ही संपत्ति है, मान है न सरमाया और न ही वह जमा पूंजी है। जितना ही दौड़ा तू उतना ही भरमाया, और जितना मनुष्य इसके पीछे भागता है वह उतना ही उस भूल भुलैया में फंसता जाता है। भरमाया यानी भ्रम जाल में उलझना। प्रभुता का शरण बिंब केवल मृग तृष्णा है। प्रभुता शब्द का अर्थ होता है बच्चों बड़प्पन का एहसास। तो कवि कह रहे हैं कि बड़प्पन का जो एहसास है यह क्या है, एक मृग तृष्णा है। बड़प्पन का एहसास क्या है, केवल मनुष्य में एक मृग तृष्णा है, यानी एक भ्रम है। हिरन को मरुस्थल में हर जगह पानी ही पानी दिखता है, जबकि वह उसका भ्रम होता है। भ्रम यानी जो चीज़ है ही नहीं उसे पाने की लालसा या कह सकते हैं इच्छा। हर चंद्रिका में छिपी एक रात कृष्णा है। हर चंद्रिका यानी हर चांदनी रात के बाद एक रात कृष्णा यानी अमावस्या की रात आती है। जीवन में जैसे सुख के बाद दुख आता है और दुख के बाद सुख आता है, उसी प्रकार अमावस्या के बाद पूर्णिमा आती है और पूर्णिमा के बाद अमावस्या आता है। तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हर चांद के पीछे एक काली रात भी छुपी होती है। जो है यथार्थ कठिन उसका तू कर पूजन। जो वास्तविकता है उसके साथ हमें जीना चाहिए, उसके साथ हमें आगे बढ़ना चाहिए। यथार्थ यानी वास्तविकता, क्योंकि वास्तविकता में जीना बहुत ही कठिन है और काल्पनिक जीवन जीना बहुत ही आसान है। इसीलिए हमें वास्तविकता यानी वास्तविकता के साथ चलना चाहिए, वर्तमान में जीना चाहिए, विगत के पीछे कभी नहीं भागना चाहिए। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। इसीलिए कभी कहते हैं कि अपने बीते हुए कल को कभी याद मत करना, इससे क्या होगा, तुम्हारे जीवन का जो दुख है वह दूना होगा, वह बढ़ेगा। यहाँ देखिए आगे प्रसंग है, तो प्रसंग मैंने आपको बताया कैसे लिखना है, प्रसंग आप उसी प्रकार लिखेंगे। भाव इसका देखिए एक बार और। यश या वैभव या पीछे की जमा पूंजी कुछ भी बाकी नहीं रहता। आप जितना ही दौड़ेंगे उतना ज़्यादा भूल भुलैया में खो जाएंगे, क्योंकि भूतकाल में वह कुछ घटित हो चुका होता है। अपने भूतकाल की कीर्तियाँ पर किसी बड़प्पन का एहसास किसी मृग मरीचिका की तरह है। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि हर चांद के पीछे एक काली रात यानी अमावस्या छिपी होती है। इसीलिए भूतकाल को भुलाकर हमें अपने वर्तमान की ओर ध्यान देना चाहिए। चलिए अब हम तीसरा पद देखते हैं। दुविधाहत साहस है दिखता है पंथ नहीं, देह सुखी हो पर मन के दुखों का अंत नहीं। कि हमारा मन उलझनों में फंसा हुआ है, दुविधा में फंसा हुआ है, उसे क्या नहीं दिखता है, पंथ यानी रास्ता जो है उसे नहीं दिख रहा है कि वह क्या करे क्या नहीं करे। देह सुखी हो पर मन के दुख का अंत नहीं, यानी देह सुखी होने का अर्थ यहाँ समझिए, यानी उसके पास सभी चीज़ें हैं, भौतिक सभी चीज़ें हैं जिसका इस्तेमाल कर वह सुखी रह सकता है, लेकिन उसके मन के अंदर जो दुख है उसका कोई अंत नहीं है। यानी सारी भौतिक सुविधाएं होने के बावजूद भी वह मनुष्य क्या है, दुखी है।
दुख है ना चांद खिला शरद रात आने पर। किस बात का दुख है उसे? कि शरद रात के आने पर भी चांद नहीं खिला, यानी जीवन में जिस खुशी की आशा थी उसे, जिस खुशी की उम्मीद थी उसे, वह उसे नहीं मिली। क्या हुआ जो खिला फूल रस बसंत जाने पर। देखिए कवि कहते हैं कि क्या हुआ जब तुम्हें जो वस्तु चाहिए था, जिस वक्त चाहिए था, उस समय नहीं मिला, और क्या हुआ जो वह वस्तु तुम्हें बाद में मिला। जो ना मिला भूल उसे कर तू भविष्य वरन। कहते हैं कि जो नहीं मिला, जो सुख तुम्हारे जीवन में नहीं मिला, उसे तू भूल जा और अपने वर्तमान में जी और अपने भविष्य का वरन कर, अपने भविष्य के बारे में सोच। छाया मत छूना मन होगा दुख दूना। और कहते हैं कि हे मन, तू छाया मत छूना, यानी विगत के बारे में मत सोचना, बीते हुए कल के सुख सुविधाओं को मत याद करना, इससे तुम्हारे मन का जो दुख है वह और बढ़ेगा। चलिए अब इसका भावार्थ भी आपको बता दें। तो यहाँ देखिए, व्यक्ति के पास अदम्य साहस होते हुए भी वह दुविधाग्रस्त दिखाई देता है। वह जीवन के ऐसे मोड़ पर खड़ा है जहाँ से उसे कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। शरीर के आराम के लिए तो सभी तरह की सुख सुविधाएं उपलब्ध हैं, किंतु मन के अंदर समाये हुए दुख का अंत नहीं। मन को इस बात का दुख है कि सर्दी की ठंड भरी रात में चांद की चांदनी नहीं बिखरी। वसंत ऋतु के व्यतीत हो जाने के बाद यदि फूल खिले तो क्या हुआ। यहाँ पर अर्थ है बच्चों, हमें जब जिस चीज़ की चाह होती है वह उस वक्त नहीं मिला। माना कि समय बीतने के बाद वस्तु की उपलब्धि की उपयोगिता नहीं रहती है, और कई बार समय बीतने के बाद उपलब्धि मनुष्य का आनंद प्रदान नहीं करती है। यानी जब हमें जिस वस्तु की आवश्यकता होती है वह हमें उस समय नहीं मिला, लेकिन जब हमें वह मिला तो हमें उसकी उपयोगिता नहीं थी, यानी उसके पाने यानी उसके मिलने का हमें कोई खुशी नहीं था। बसंत के जाने के बाद फूलों का खिलना मनुष्य के मनुष्य को आनंद भी प्रदान कर सकता है, किंतु बसंत में उसका महत्व अधिक होता है। वर्तमान का चुनाव करो, बीती हुई यादों को भूला कर वर्तमान में जीते हुए भविष्य का चयन करो। बीते सुखद दिनों को मन में याद कर दुविधा में मत पड़ना, नहीं तो वर्तमान के दुख और अधिक हो जाएंगे। तो बच्चों, आज की ये कविता आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। यदि आपका कोई सुझाव है तो आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें।
वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। तो मिलते हैं आपसे छाया मत छूना के प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।